नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, आज हूं आपके सामने इलेक्ट्रोडायनेमिक्स से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 64 और आज के इस लेक्चर का हमारा टॉपिक क्या रहने वाला है? हमारा टॉपिक है साइक्लॉइड मोशन। या इसको ऐसे ही बोल सकते हैं कि motion of a charge particle in presence of electric field as well as magnetic field, but condition is that कि our electric field and magnetic field are perpendicular to the each other. वो क्या है, एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर है। ये क्या रहने वाली है, कंडीशन रहने वाली है। यानी कहने का बात मतलब ये है कि इस टॉपिक का नाम सुनकर ही आप समझ गए होंगे, जब भी हमारे पास एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगा और एक मैग्नेटिक फील्ड होगा और दोनों क्या होंगे, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे। और अगर इस पर्टिकुलर फील्ड में या बोलते हैं इस पर्टिकुलर इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में अगर कोई चार्ज पार्टिकल एंटर करेगा तब उसका मोशन कैसा हो जाएगा, साइक्लॉइड मोशन हो जाएगा। या बोल सकते हैं उसकी जो ट्रेजेक्टरी होगी वो कैसी होगी, साइक्लॉइड की तरह होगी। ओके, now इसको पढ़ने से पहले एक बार ये देख लें, जैसे कि हमने पिछला डिस्कस किया था कि जब मैं किसी एक मैग्नेटिक फील्ड में किसी एक चार्ज पार्टिकल को एंटर कराता हूं एट डिफरेंट एंगल, तब उसकी ट्रेजेक्टरी कैसी होती है। हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि अगर वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के बीच का एंगल अगर जीरो या फिर पाई हो तब जो ट्रेजेक्टरी होती है वो कैसी होती है, स्ट्रेट लाइन होती है। और हमने ये पढ़ा था कि जब अगर मैग्नेटिक फील्ड और वेलोसिटी ऑफ चार्ज पार्टिकल के बीच का एंगल कितना हो, 90 डिग्री हो, तब जो मेरे पास ट्रेजेक्टरी निकल के आती है वो कैसे निकल के आती है, साइक्लोट्रॉन निकल के आती है। या बोल सकते हैं हमारा charge particle uniform circular motion करने लग जाता है। ऐसा पढ़ा था हमने ना। पहले ये देख लेते हैं कि जब मैं किसी एक चार्ज पार्टिकल को, इस टॉपिक को शुरू करने से पहले पहले ये देख लेते हैं कि जब मैं किसी एक चार्ज पार्टिकल को यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखूंगा या फिर उससे पास कराऊंगा तब उस चार्ज पार्टिकल की ट्रेजेक्टरी कैसे होगी। एक्चुअल में ये टॉपिक हमने पहले कवर कर लेना चाहिए था जब हमने क्या पढ़ा था, इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड पढ़ा था, लेकिन वहां पर कवर नहीं किया तो क्या हो गया, यहां कवर कर लेंगे। तो इसको पढ़ने से पहले सबसे पहले हिंट डालो क्या, trajectory of charge particle in electric field. तो पहली हेडिंग क्या हो जाएगी हमारी, trajectory of charge particle, trajectory of charge particle in uniform electric field, uniform electric field, electric field. Okay okay. अब देखो, अज्यूम करो कि मेरे पास क्या है, यहाँ पर एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है। अब कुछ ऐसे बनाओ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, मैंने क्या बना दिया, एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर बना दिया, और इसकी जो प्लेट है वो क्या है, इनफाइनाइट प्लेन सीट है, दो प्लेन सीट है, और उसमें कितना चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, इस तरीके से अज्यूम कर लो, और इतना ही नेगेटिव चार्ज कहाँ है, इसके पास है, ठीक है, ऐसा कुछ है। तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, अगर ये इनफाइनाइटली लार्ज है तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा कैसा होगा, पैरेलल होगा, और कहाँ से कहाँ होगा, plus plate to negative plate. तो ऐसा क्या होगा, कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड होगा यहाँ पर, और एक कैसा होगा हमारा यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। Let us say this uniform electric field is E। जो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड स्टेबलाइज हुआ है, माना ये इसकी वैल्यू कितनी है, E है, और जो E है हमारा वो क्या है, कांस्टेंट है, और हम क्या कर सकते हैं, ये क्या है मेरा यूनिफॉर्म है। अब अज्यूम करो कि यहाँ से क्या आ रहा था, कोई एक चार्ज पार्टिकल आ रहा था और यहाँ कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, ऐसा हम अज्यूम करके चल रहे हैं। यहाँ से एक चार्ज पार्टिकल आ रहा है जिसमें कितना मैग्नीट्यूड है, कितना चार्ज है, क्यू चार्ज है, और इसका मास कितना है, एम है, ऐसा बोल सकते हैं। इसका मास कितना है, एम है चार्ज पार्टिकल का। और इस डायरेक्शन में, this direction x direction, let us say this x direction में वो we velocity से आ रहा है। एक्स डायरेक्शन कहने का मतलब ये हुआ कि this one is my x axis and this one is my y axis, ऐसा हमने क्या कर रखा है, अज्यूम कर रखा है। और एक्स डायरेक्शन में कोई एक चार्ज पार्टिकल जिसका मास कितना है, एम है, जिसमें चार्ज कितना है, क्यू है, जो इनिशियल वेलोसिटी v से एक्स डायरेक्शन में क्या हो रहा है, इस तरीके से मूव हो रहा है। अब जैसे ही वो इस इलेक्ट्रिक फील्ड में एंटर करेगा, होगा क्या, इस चार्ज पार्टिकल में ये इलेक्ट्रिक फील्ड जिसकी वैल्यू कितनी है, ई है, ये क्या लगाएगा, इसमें इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगाएगा। और हम सब जानते हैं कि this electrostatic force will be equal to कितना होगा मेरे पास, Q into E के बराबर होगा। और Q कैसा चार्ज है हमारा, पॉजिटिव चार्ज है, इसका मतलब जो लगने वाला फोर्स होगा वो किसके डायरेक्शन में होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में होगा। होगा नहीं होगा? आंसर है हाँ जी होगा। तो जैसे ही यहां पर ये इसमें एंटर करेगा इस तरीके से, देखो अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर नहीं होता तो ये ऐसे इसके सीधे चले जाता है, इस रास्ते में चले जाता, नहीं चले जाता? आंसर है हाँ जी चले जाता। लेकिन अगर यहां पर जैसे पहुंचेगा तो इस डायरेक्शन में क्या लगेगा, कुछ फोर्स लगेगा। किस डायरेक्शन में, वाई डायरेक्शन में। किस डायरेक्शन में, वाई डायरेक्शन में। लेकिन इस डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं लग रहा है। तो जैसे ही यहां को फोर्स लगेगा तो इस डायरेक्शन में क्या होगा, चेंज इन वेलोसिटी होगा। किस डायरेक्शन में, वाई डायरेक्शन में चेंज इन वेलोसिटी होगा, यानी वाई डायरेक्शन में क्या लगेगा, एक्सेलरेशन लगेगा। होगा नहीं होगा? आंसर है हाँ जी होगा। क्यों? क्योंकि वाई डायरेक्शन में क्या लग रहा है, फोर्स लग रहा है, और जिस डायरेक्शन में फोर्स लगता है उसी डायरेक्शन में क्या होता है, एक्सेलरेशन होता है। That is our Newton second law, है ना? ऐसा होता ही नहीं होता? आंसर है हाँ जी होता है। तो इसका मतलब इस डायरेक्शन में क्या होगा, चेंज इन वेलोसिटी होगा। देखो पहले इस डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी है, जीरो है, लेकिन जैसे ही वो इस इलेक्ट्रिक फील्ड में एंटर करेगा तो उसकी कुछ क्या होगी, इस डायरेक्शन में वेलोसिटी होगी। Let us से इस डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी है उसकी, vy है। ऐसा बोल सकता हूं नहीं बोल सकता हूं? आंसर है हाँ जी बोल सकता हूं। माना जैसे ही इसमें एंटर किया इस डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी है, vy है, और ये वेलोसिटी क्या होती जाएगी, चेंज होती जाएगी जैसे हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। तो होगा क्या, तो जो पाथ है उसका कैसा बन जाएगा, पहले अगर ये नहीं होता तो स्ट्रेट लाइन बनता यूं करके, अब यहाँ पर ये है तो कुछ इस टाइप से क्या हो जाएगा, ये मेरा पार्टिकल इस तरीके से कर्व हो जाएगा। ऐसा होगा नहीं होगा? समझ में आ रही बात? ये कुछ ऐसा है कि मैंने इसको क्या किया, यहां से फेंका, ये मेरे पास पेन है, इस पेन को मैंने फेंका, इस पेन में क्या लग रहा है, नीचे की ओर इसके परपेंडिकुलर एक फोर्स लग रहा है and that force is gravitational force. तो जैसे मैं इसको यहां से फेंकूंगा इसका पाथ कैसा बनता है, ऐसा कर्व बनता है नहीं बनता है, पैराबोलिक बनता है पाथ, हमने पढ़ा है पैराबोला क्लास 11th में पढ़ा है हमने। तो इसको ऐसे फेंकूंगा तो पाथ कैसा बनेगा इसका, पैराबोलिक बनेगा। तो सेम केस यहां पर भी है, तो यहां से एक चार्ज पार्टिकल ऐसे करके आ रहा था और जैसे ही यहां पर इस डायरेक्शन में फोर्स लगा तो ऑटोमेटिकली इसका पाथ कैसा बन जाएगा, ऐसा बन जाएगा। अब हमें यह देखना है कि जो पाथ है ये क्या है, ये पैराबोला है या फिर कुछ और है, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे इस पाथ की जो इक्वेशन होती है उसे ड्राइव करना पड़ेगा ना। अज्यूम करो कि किसी टाइम टी पर इसका जो इनिशियल उसकी पोजीशन थी वाई डायरेक्शन में, उसमें जो डिस्प्लेसमेंट है वो कितना मान लिया मैंने, वाई मान लिया कि वाई डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट कितना है, वाई है, और एक्स डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है उतने ही टाइम में वो कितना हो गया, एक्स हो गया। तो this displacement is x at time t। किसी टाइम टी पर Y direction में डिस्प्लेसमेंट कितना है, y है, और x direction में डिस्प्लेसमेंट कितना है, x है। अब देखो अगर मैं यहां पर क्या लिखूं, न्यूटन का सेकंड इक्वेशन लिखूं कि y is equal to क्या होता है मेरे पास, ut, ut का मतलब initial velocity in y direction और इनटू कितना आ जाएगा, t आ जाएगा, फिर प्लस कितना आ जाएगा देखो half into acceleration in y direction और इनटू कितना आ जाएगा मेरा t square आ जाएगा। ठीक है, समझ में आई इतनी बात। अब देखो यहां से y equal to कितना आ जाएगा, this is uy, uy का मतलब initial velocity in y direction कितनी है, जीरो है। देखो इनिशियली जो मेरे पास वेलोसिटी थी वो सिर्फ किस डायरेक्शन में थी, x direction में थी, तो जो मेरे पास uy है वो कितना है मेरे पास, जीरो है, तो uy is zero, तो ये पूरा टर्म कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। फिर प्लस कितना आ गया ये 1/2 ay, ay is the acceleration in y direction और इंटू कितना आ गया यहाँ पर टी स्क्वायर आ गया। तो यहाँ से मेरे पास y equal to कितना निकल के आ गया ये 1/2, this is ay into t square. ठीक है, ऐसा निकल के आ गया। तो this is displacement in y direction at time t when acceleration is ay. Acceleration is due to our this force, sorry हाँ our electrostatic force. हम निकाल भी सकते हैं एक्सेलरेशन ay की वैल्यू कितनी होगी, since we have F equal to कितना है मेरे पास, देखो F E equal to कितना है, this is equal to q into E के बराबर है, and from Newton second law तो this will be equal to m into a y is equal to कितना हो जाएगा ये q into E हो जाएगा। तो यहाँ से मेरे पास ए वाई इक्वल टू कितना आ गया है in terms of magnitude q E upon कितना आ गया, m आ गया, जहां m क्या है उसका मास है। तो इसको उठाकर यहाँ पुट कर सकते हैं हम। तो यहाँ से मेरे पास y equal to कितना आ गया ये 1/2, this is m sorry q E upon कितना आया, m आ गया, कितना आ गया q E upon m और इंटू कितना आ गया टी स्क्वायर आ गया। ये तो क्या निकला मेरे पास displacement at time t in y direction. अगर मैं ये निकालना चाहूं कि डिस्प्लेसमेंट इन एक्स डायरेक्शन, देखो एक्स डायरेक्शन में यहां से यहां जाने में कितना टाइम लगा उसको, जितना टाइम वाई डायरेक्शन में यहां से यहां जाने में लगा, यानी कितना टाइम लगा, टी टाइम लगा। यानी ये टाइम जो किसके लिए है, वाई डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट के लिए है, कितना वाई डिस्प्लेस होने के लिए, तो एक्स डिस्प्लेस होने के लिए भी कितना टाइम लगेगा, सिंपल मेरे को इतना ही टाइम लगेगा, टी ही टाइम लगेगा। तो यहां पर मेरे पास x equal to displacement in x direction, this will be equal to velocity in x direction and multiply by velocity in x direction multiply by कितना आ जाएगा, टी हो जाएगा। अब देखो initially velocity in x direction कितना था, v था, और जैसे ही इस इलेक्ट्रिक फील्ड में एंटर करेगा क्या इस x direction वाली वेलोसिटी में कोई चेंज आएगा? आंसर है कोई चेंज नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि इस डायरेक्शन में कोई फोर्स लग ही नहीं रहा है। अगर इस डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं लग रहा है तो इस डायरेक्शन में कोई भी एक्सेलरेशन नहीं होगा। एक्सेलरेशन नहीं होने का मतलब क्या है कि rate of change of velocity कितना है, जीरो है। Rate of change of velocity zero होने का मतलब क्या है कि वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है। इसका मतलब एक्स डायरेक्शन में कोई वेलोसिटी चेंज नहीं होगी। और इनिशियली एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी थी, v थी, तो फाइनली भी एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी रहेगी, v रहेगी। तो यहां से मेरे पास x equal to कितना आ जाएगा, v into T आ जाएगा। इसको फर्दर सॉल्व करूंगा तो ऐसे t equal to कितना आ गया मेरे पास, x upon V आ गया। T equal to कितना आ गया, x upon v। इसको उठा कहाँ पुट कर दो, इधर पुट कर दो, तो मेरे पास यहाँ से क्या निकल के आएगी, एक इक्वेशन निकल के आएगी, and that is y equal to कितना हो गया ये 1/2 एंड this is QE और अपॉन कितना आया, m आया, और t square क्या पुट कर सकते हैं हम, x square upon v square put कर सकते हैं, तो x square upon v square. तो यहाँ से y equal to आ गया मेरे पास कितना, 1/2 QE upon कितना आ गया ये m v square और इंटू कितना आया, x square. ऐसा आया नहीं आया? And this whole thing is constant, this whole thing is constant, तो y equal to क्या हो जाएगा, इधर से c x square हो जाएगा। And this is equation of parabola. ये क्या है मेरे पास, जहां पर c equal to क्या है, here c equal to constant and that constant is 1/2 QE और अपॉन कितना आ गया ये mv square आ गया। ठीक है, ये बात क्लियर हुई आपको। And this is y equal to c x square, it mean this equation is equation of parabola, equation of parabola. ये क्या चीज है हमारे पास, इक्वेशन ऑफ पैराबोला है। यानी जब भी कोई मेरे पास चार्ज पार्टिकल होगा और वो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में उसके परपेंडिकुलर, एक चीज और ध्यान देने वाली बात यह है कि यहां पर जो चार्ज पार्टिकल है इस इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर क्या कर रहा है, इंटर कर रहा है, और उसके परपेंडिकुलर जब भी कोई चार्ज पार्टिकल इंटर करेगा उस चार्ज पार्टिकल का पाथ कैसा हो जाएगा हमारा, पैराबोलिक हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि उस चार्ज पार्टिकल में इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में क्या लगेगा, एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा। होगा नहीं होगा ऐसा? अगर मैं आपसे ये बोलूं कि मेरे पास ये क्या है, कोई एक चार्ज पार्टिकल है Q, और यहां पर मैंने x direction में एक इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया, मैंने E equal to E naught x cap लगा दिया, और ये मैंने इसको रेस्ट में रख दिया, मैंने यहाँ चार्ज पार्टिकल लाया कहीं से और मैंने यहाँ पर रख दिया, यूं करके रख दिया, तो बताओ इस चार्ज पार्टिकल Q में कहां की ओर फोर्स लगेगा? आंसर है इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा। कितना फोर्स लगेगा, F into sorry E into Q के बराबर फोर्स लगेगा नहीं लगेगा? आंसर हाँ जी लगेगा। जैसे ही फोर्स लगा यानी क्या होगा, एक्सेलरेशन होगा। एक्सेलरेशन होगा इसका मतलब क्या होगा, चेंज इन वेलोसिटी होगा। यहां पर इसकी वेलोसिटी कितनी थी, जीरो थी, लेकिन जैसे ही आगे बढ़ेगा तो वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, v हो जाएगी। यानी किसी एक अगर रेस्ट चार्ज को मैं इलेक्ट्रिक फील्ड में रखता हूं तो चार्ज क्या हो जाता है, एक्सेलरेट हो जाता है। लेकिन अगर मैं ये बोलूं कि मेरे पास यहां पर एक चार्ज पार्टिकल है Q, और मैं यहां पर क्या लगाता हूं, एक मैग्नेटिक फील्ड लगाता हूं, कितना, और ये इनिशियली कहां है, रेस्ट में, यानी एक रेस्ट में मैंने यहां पर रखा है और यहां पर कुछ मैग्नेटिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं, क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है, and that magnetic field is B equal to B naught x cap, ऐसा कुछ मैग्नेटिक फील्ड मैंने यहां पर लगा दिया। ओके, अब बताओ क्या ये चार्ज पार्टिकल में कोई एक्सेलरेशन आएगा? जल्दी बताओ। क्या मैंने यहां पर एक चार्ज पार्टिकल को पहले से यहां पर एक मैग्नेटिक फील्ड था और एक चार्ज पार्टिकल आया और मैंने यहां पर रख दिया, क्या इस चार्ज पार्टिकल में कोई एक्सेलरेशन आएगा या फिर चेंज इन वेलोसिटी होगा? क्या इसकी वेलोसिटी v not से कुछ होगी या फिर इसमें कोई फोर्स लगेगा? आंसर है इसमें कोई फोर्स नहीं लगेगा। क्यों? हम सब जानते हैं because velocity is zero. जो मेरे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स होता है वो सिर्फ किस में लगता है, मूविंग चार्ज में लगता है, रेस्ट चार्ज में नहीं लगता है। कैसे पता चला? ऐसे पता चला। देखो F equal to क्या होता है हमारे पास, F equal to होता है हमारे पास कितना, Q into F M equal to कितना होता है, Q into V cross बी होता है, होता नहीं होता है। If V equal to 0 then force will be 0, या फिर then magnetic force will be 0। तो मैग्नेटिक फोर्स लगने के लिए हमेशा चार्ज पार्टिकल ने कैसा होना चाहिए, मोशन में होना चाहिए। और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगने के लिए चार्ज पार्टिकल हमारा रेस्ट में भी हो सकता है। रेस्ट में होगा तो उसमें फोर्स लगेगा, किस डायरेक्शन में लगेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में लगेगा, यानी उसमें क्या होगा, एक्सेलरेशन होगा। क्लियर हुई इतनी बात। नाउ इसी कॉन्सेप्ट है, जो ये कॉन्सेप्ट यहां मैंने लिखाया, इसी कॉन्सेप्ट पर <coughs> सॉरी, इसी कॉन्सेप्ट पर जो बेस्ड जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, हमारा Cycloid Motion है। तो फटाफट इसको नोट करो, इसको नोट करने के बाद मैं इसे मिटाता हूं और फिर नेक्स्ट हेडिंग डालो क्या, Cycloid Motion. ओके, नोट हो गया, मिटा दो इसको मैं, देखो। ओके, हेडिंग क्या डालोगे, ये डालो, हेडिंग डालोगे Cycloid Motion और उसके नीचे ये लिखो, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको लिखो उसके नीचे। फिर उसके नीचे क्या लिखना है मैं बता रहा हूं। <coughs> ओके, ये लिखा ना, लिखा Cycloid Motion, उसके नीचे हेडिंग डाले क्या, motion of charge particle, sorry यार, motion of charge particle in electric field and magnetic field. Okay, अब देखो हमें क्या लगाना है, एक इलेक्ट्रिक फील्ड भी होना चाहिए, मैग्नेटिक फील्ड भी होना चाहिए, और कंडीशन क्या है, both are perpendicular to the each other, ठीक है। ये हेडिंग डालो और उसके नीचे डायग्राम बनाओ। तो कुछ ऐसा है मेरे पास <clears throat> कि मेरे पास electric field, let us consider कि मेरे पास इलेक्ट्रिक फील्ड ई है and this E is acting in z cap direction. Electric field कैसा है, यूनिफॉर्म है, और किस डायरेक्शन में है, जेड कैप डायरेक्शन में है। एंड मैंने एक मैग्नेटिक फील्ड लगा रखा है यहाँ पर और उसके परपेंडिकुलर होना चाहिए। Let us say this magnetic field in x cap direction, किस डायरेक्शन में है, एक्स एक्सिस की ओर है, या बोलते हैं एक्स कैप डायरेक्शन में है। और मेरे पास क्या है, एक चार्ज पार्टिकल क्यू है और जिसकी initial velocity v equal to कितनी है, जीरो है, जिसको मैंने क्या रखा है, इस इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है। और कैसे रखा हुआ है देखो, ऐसे देख सकते हैं इसको हम, क्या बनाओ यहाँ पर x y z coordinate system बनाओ पहले तो, this is x axis, थोड़ा बनाते हैं, एक एक्स एक्सिस है and this one is y axis and this one is, या फिर इसको एक्स एक्सिस बोल दो, इसको क्या बोल दो, वाई एक्सिस बोल दो, और इसको क्या बोल दो, हमारी जेड एक्सिस बोल दो, ठीक है। क्लियर हुई इतनी बात। And that is our origin. और हमने ये बोला है कि इस डायरेक्शन में क्या है, हमारा मैग्नेटिक फील्ड है and that magnetic field is B naught x cap, और इस डायरेक्शन में क्या है, हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड है and that electric field is E naught x cap, sorry E naught z cap. एक इंपॉर्टेंट चीज, जो ये टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से जैम में और गेट में क्या होता है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। आपको क्या देगा, इस तरीके से एक सिस्टम दे देगा या फिर इस तरीके से लिखा होगा और आपसे बोलेगा कि यहाँ पर मैंने एक चार्ज पार्टिकल रख दिया है, बताओ वो चार्ज पार्टिकल किस डायरेक्शन में मूव करेगा, या फिर बोल सकते हैं उसका पाथ की ट्रेजेक्टरी का जो प्लेन होगा वो कौन सा होगा, ठीक है, इस तरीके से पूछेगा। और ये पूछ सकता है कि वो ट्रेजेक्टरी का नाम क्या होगा, ठीक है, समझ में आई बात, ट्रेजेक्टरी का नाम क्या होगा, साइक्लॉइड होगा, ठीक है। वो साइक्लॉइड कैसा होता है अभी हम देखेंगे। ओके now अब हमने क्या किया, यहाँ पर एक चार्ज पार्टिकल रखा, let us से कितना चार्ज रखा है यहाँ पर, प्लस क्यू चार्ज रखा, and that plus Q this thing, और इनिशियली कहां पर है, रेस्ट में है। अब ध्यान सुनना बात को, ठीक है, मैं लिखाऊंगा नहीं, सिर्फ आपको सुनना है और सुन के अपने मन से लिखना है। ओके, देखो यहां पर क्या है, प्लस क्यू चार्ज है यहां पर रखा हुआ है, और इनिशियली कहां पर है, रेस्ट में, यानी इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, v equal to 0 है, ठीक है। अब जैसे इसकी हमने देखा कि इसकी वेलोसिटी कितनी है, 0 है, तो इस पर लगने वाला जो मैग्नेटिक फोर्स होगा Fm is equal to क्या होता है मेरे पास, Q into V cross B के बराबर होता है। तो इस पर तो इस टाइम पर कोई भी मैग्नेटिक फोर्स लगने वाला नहीं है, लेकिन इसमें क्या लगेगा, हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा, और वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को क्या करेगा, अपनी डायरेक्शन में खींचेगा, यानी किस डायरेक्शन में लेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में लेगा। तो इस डायरेक्शन में चेंज इन वेलोसिटी होगा, पहले इसकी वेलोसिटी 0 थी, अब इसकी वेलोसिटी कुछ होगी, let us say this velocity is v। Okay, क्या होगी, इसकी कुछ वेलोसिटी होगी। अब जैसे ही इस पार्टिकल के पास क्या आई, वेलोसिटी आई, तो यहां पर क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड प्ले में आएगा, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड क्या आएगा, प्ले में आएगा। जब तक वेलोसिटी क्या थी, जीरो थी, तब तक यहां पर मैग्नेटिक फील्ड का कोई रोल नहीं था। लेकिन जैसे ही ये चार्ज पार्टिकल के पास इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से या बोलते हैं इस इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से इसमें वेलोसिटी आई, वेलोसिटी आते ही यहां पर क्या हो जाएगा, हमारा जो मैग्नेटिक फोर्स है वो भी क्या आ जाएगा, इंट्रोड्यूस हो जाएगा, यहां क्या आ जाएगा, वो भी प्ले में आ जाएगा। अब क्वेश्चन ये है कि यहां पर इनिशियली वेलोसिटी किस डायरेक्शन में है, जेड कैप डायरेक्शन में है, और मैग्नेटिक फील्ड किस डायरेक्शन में इनिशियली, एक्स कैप डायरेक्शन में है, तो फोर्स कहां क्यों लगेगा, कैसे निकालोगे, इस फॉर्मूले से निकालोगे। देखो तो फोर्स की डायरेक्शन में लगेगा, तो इन our particular case जो मेरे पास Fm लगेगा, this will be equal to Q into V किस डायरेक्शन में है हमारा, जेड कैप डायरेक्शन में, तो v Z cap और इंटू कितना आ गया मेरा यहाँ पर b, और b किस डायरेक्शन में, b not x cap है ना इसकी वैल्यू, तो कितना आ जाएगा b not x cap आ गया। तो यहां से मेरे पास Fm is equal to आ गया मेरे पास कितना, Q into और this thing will be V into B, और अंदर कितना बच गया ये जेड कैप क्रॉस कितना आ गया, एक्स कैप आ गया। और Z cap cross X cap क्या होता है वैल्यू बताओ, तो Fm vector भी होगा ये, Fm equal to Q V B Z cap cross X cap, ये होता है ना, कुछ ऐसे बनाते थे हम बचपन में, एक ट्रिक सीखी थी हमने, this is X cap Y cap and Z cap, कुछ ऐसे करते थे। ओके, तो Z cap cross X cap क्या होता है मेरे पास, वाई कैप होता है, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, वाई कैप आ जाएगा। यानी जो हमारे पास लगने वाला मैग्नेटिक फोर्स है वो किस डायरेक्शन में है, वाई डायरेक्शन में है। तो यहां पर जो लगने वाला फोर्स होगा कहां की ओर होगा, इधर की ओर होगा। कहां की ओर, जैसे ही वेलोसिटी आएगी, वेलोसिटी आते ही इस डायरेक्शन में क्या लगेगा, फोर्स लगेगा। और इस डायरेक्शन में जैसे ही फोर्स लगेगा, क्या अब पार्टिकल अब भी इस जेड कैप डायरेक्शन में मूव करेगा? आंसर है नहीं। वो कैसे कर्व हो जाएगा, हमारा अनुभव कहता है कि वो ऐसे क्या हो जाएगा, कर्व हो जाएगा। होगा नहीं होगा? देखो पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था हमने कैसे कर्व होता है, इस तरीके से इस कुछ ऐसा क्या हो जाएगा, कर्व हो जाएगा। कैसे, ऐसे।
ये कर्व हो गया माना यहां पर। अब अगेन देखो यहां पर क्या होगा, अब इलेक्ट्रिक फील्ड लगातार लग रहा है, चेंज इन वेलोसिटी लगातार हो रहा है, और वेलोसिटी में कैसा चेंज हो रहा है, पॉजिटिव चेंज हो रहा है, यानी वेलोसिटी लगातार क्या हो रही है, बढ़ रही है। अब वेलोसिटी लगातार बढ़ रही है, इसका मतलब लगातार हमारा जो मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड है वो भी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। और किस डायरेक्शन में बढ़ रहा है, वाई कैप डायरेक्शन में बढ़ रहा है, यानी किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में। ये बात समझ में आ रही है आपको कि जैसे जैसे हमारी वेलोसिटी बढ़ रही है, वेलोसिटी क्यों बढ़ रही है, due to this magnetic force, sorry due to this electrostatic force की वजह से उसकी वेलोसिटी बढ़ रही है। और वेलोसिटी बढ़ने से क्या बढ़ रहा है, हमारा मैग्नेटिक फोर्स का मैग्नीट्यूड क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। और किस डायरेक्शन में बढ़ रहा है, वाई कैप डायरेक्शन में बढ़ रहा है। तो होगा क्या अल्टीमेटली, एक टाइम ऐसा आएगा जहां पर हमारा मैग्नेटिक फील्ड क्या कर जाएगा, डोमिनेट कर जाएगा, और हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, लेस डोमिनेंट हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि वेलोसिटी क्या हो रही है, ग्रेजुअली बढ़ रही है। वेलोसिटी बढ़ने से हमारा मैग्नेटिक फील्ड क्या हो जाएगा, डोमिनेंट, और जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो क्या हो जाएगा, लेस डोमिनेंट हो जाएगा। और जो पाथ होगा वो कैसा बन जाएगा, कुछ ऐसा बनेगा। कैसा, कुछ इस तरीके से। अब देखो इसको कैसा बनाना चाहेगा, मैग्नेटिक फील्ड सर्कुलर बनाना चाहेगा ना, कैसा बनाना चाहेगा, सर्कुलर, क्योंकि यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है तो उसको सर्कुलर बनाना चाहेगा। अब जैसे ही वो इस पॉइंट से नीचे आना चाहेगा, यूं करके, जैसे वो ऐसे आना चाहेगा, अब जैसे नीचे को आएगा, जैसे ही नीचे, अब ध्यान सुनना, यहां तक तो बात सही थी, यहां तक जाने तक बात सही थी, बिल्कुल सही थी, ठीक है। यहां पर तक जो हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड क्या कर रहा था, वेलोसिटी को बढ़ा रहा था, और वेलोसिटी बढ़ने से हमारा मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड भी क्या हो रहा था, बढ़ रहा था। अब यहां पर तक बढ़ गया जितना बढ़ना है। अब इसके बाद जब वो बढ़ा आगे को, उसने इसको ऐसा करना चाहा, पाथ को कैसा करना चाहा, ऐसा करना चाहा, और जैसे ही वो पाथ ऐसा हुआ, और इस पर्टिकुलर केस में क्या हो रहा है, हमारा चार्ज पार्टिकल किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रहा है, यानी वेलोसिटी डायरेक्शन क्या हो गई अब, ये हो गई। यानी अभी जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और वेलोसिटी की डायरेक्शन है, वेलोसिटी ऑफ चार्ज पार्टिकल की डायरेक्शन है, दोनों क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। यानी यहां पर क्या हो रहा होगा, अभी डी एक्सेलरेशन हो रहा है, यहां से यहां तक नीचे को क्या होगा, डी एक्सेलरेशन होगा, यानी वेलोसिटी ग्रेजुअली क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। और जैसे जैसे वेलोसिटी डिक्रीज करेगी, हम सब जानते हैं जो मैग्नेटिक फोर्स है वो भी क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। और एक ऐसे नीचे को आएगा, यूं नीचे को आ रहा है, जैसे जैसे नीचे को आएगा वेलोसिटी डिक्रीज करेगी, मैग्नेटिक फोर्स डिक्रीज करेगा, velocity decrease, magnetic force decrease, velocity decrease, magnetic force decrease, और जैसे ही इस पॉइंट पर पहुंचेगा velocity zero, magnetic force zero, यानी यहां पर अगेन हमारा चार्ज पार्टिकल कहां आ गया है, रेस्ट में आ गया है। और जैसे ही चार्ज पार्टिकल रेस्ट में आया, यानी वेलोसिटी जीरो हुई, तो वैसे ही मेरा मैग्नेटिक फोर्स कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अगेन कौन सा फोर्स प्ले में आ जाएगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स प्ले में आएगा। और अगेन इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से यहां वेलोसिटी कहां की ओर होगी, जेड कैप डायरेक्शन में होगी। और जैसे ही वेलोसिटी आएगी जेड कैप डायरेक्शन में, वैसे ही मैग्नेटिक फोर्स अगेन क्या आएगा, मैग्नेटिक फोर्स अगेन क्या आएगा, प्ले में आएगा। और अगेन यहां पर एक इस तरीके से क्या बन जाएगा, यूं करके ये बनेगा, बनेगा नहीं। फिर यहां पर वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। फिर अगेन क्या करेगा, यहां पर इलेक्ट्रिक फोर्स इलेक्ट्रिक फील्ड प्ले में आएगा, या बोल सकते हैं इलेक्ट्रिक फोर्स प्ले में आएगा, और वो क्या करेगा, इसको एक्सेलरेट करेगा इस डायरेक्शन में, यानी वेलोसिटी में चेंज आएगा। वेलोसिटी में चेंज आने से यानी वेलोसिटी आएगी इसके पास और मैग्नेटिक फोर्स लगेगा, उसकी वजह से इसका पाथ ऐसा हो जाएगा। अगेन यहाँ पर आने के बाद क्या हो जाएगा, उसकी वेलोसिटी अगेन कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ऐसा होगा नहीं होगा? आंसर है हाँ जी होगा। यानी इस पर्टिकुलर केस में जब हमारा electric field z cap direction में और magnetic field x cap direction में है तो उसका पाथ कैसा हो जाता है, ऐसा हो जाता है। और इस टाइप के पाथ को ही हम क्या बोलते हैं, साइक्लोइड बोलते हैं। तो ये पाथ कैसा है, साइक्लोइड है। या बोलते हैं जो ट्रेजेक्ट्री है ये कैसी है, जो ट्रेजेक्ट्री है ये कैसी है, साइक्लोइड है। इस ट्रेजेक्ट्री का नाम क्या बोलते हैं हम, साइक्लोइड बोलते हैं। समझ में आई आपको इतनी बात? तो this is our trajectory and that trajectory is known as cycloid. Clear? Okay, समझ में आया क्या हो रहा है यहाँ पर? अगर समझ में नहीं आया है आपके पास ऑप्शन है, क्या करो, वीडियो को 2 मिनट पीछे करो, दोबारा देख लो उसको, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर दोबारा बोलूंगा खाली वीडियो क्या होगी, लंबी होगी। आपके पास ऑप्शन है, उस ऑप्शन का क्या करो, यूज करो। अगर समझ में नहीं आया कि यहाँ पर क्या हो रहा है, ओके, तो इसको क्या करो, दोबारा पीछे करो वीडियो, फिर देख लो इसको। ओके, मैं आगे बढ़ जाऊं। अब देखो, अब यहां पर क्या हो रहा है, इस टाइप से मोशन हो रहा है and that motion is known as cycloid motion. इसी मोशन को हम क्या बोलते हैं, साइक्लोइड मोशन बोलते हैं। नाउ अब इस मोशन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको क्या करनी पड़ेंगी, याद करनी पड़ेंगी, और जो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, अगर वो चीजें आपकी समझ में नहीं आई या बोल सकते हैं आपने उसको स्किप कर दिया, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आप नहीं कर पाओगे, ठीक है। वो चीजें क्या है पहले वो लिखाता हूं, फिर आगे बात करते हैं। इसे मिटा दूं मैं, अब देखो, तो यहां पर लिखो important point about cycloid motion, important point, ऐसे हिंट डालो क्या, इंपॉर्टेंट पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। देखो पहला पॉइंट्स को क्या हो जाएगा, ट्रेजेक्ट्री। कैसी है ट्रेजेक्ट्री? ट्रेजेक्ट्री कैसी है, बहुत सिंपल है, साइक्लोइड है। कैसी है, साइक्लोइड। ट्रेजेक्ट्री कैसी है हमारी, साइक्लोइड है। दूसरा यहां पर आता है क्या, दूसरा आता है देखो प्लेन ऑफ ट्रेजेक्ट्री। दूसरा क्या आता है, plane of trajectory, plane of trajectory. In our case जो प्लेन ऑफ ट्रेजेक्ट्री है वो क्या है, देखो that is Y Z plane. कौन सा प्लेन है, वाई जेड प्लेन। इस प्लेन में है ना, बोर्ड के प्लेन में यूं करके चल रहा है, तो प्लेन ऑफ ट्रेजेक्ट्री क्या हो जाएगी मेरे पास, वाई जेड प्लेन। देखो इन जनरल क्या होगा, ध्यान सुनना बात को, in general plane of trajectory, plane of trajectory is perpendicular to the direction In which B is applied, B माने magnetic field, B is applied. जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड अप्लाइड होगा उस डायरेक्शन में क्या होगा, परपेंडिकुलर कौन, हमारा जो प्लेन ऑफ ट्रेजेक्टरी है। दिख रहा है आपको, देखो मैग्नेटिक फील्ड कहां की ओर है, एक्स डायरेक्शन में है या नहीं है, और ये जो मेरे पास वाई जेड प्लेन है वो क्या है, इसके परपेंडिकुलर है। तो इन जनरल ये केस होगा। तो ये आपको क्या रखना है, याद रखना है। और हमारे केस में वो क्या है, ट्रेजेक्टरी क्या है मेरे पास, वाई जेड है। ओके, जो सेकंड चीज है, अब पार्टिकल किस एक्सेस की ओर मूव करेगा, ध्यान सुनना बात को, पार्टिकल किस एक्सेस की ओर मूव करेगा। यहां पर तीन एक्सेस है, X axis, Y axis and Z axis. और पार्टिकल किस एक्सेस की ओर मूव कर रहा है, वाई एक्सेस की ओर मूव कर रहा है। तो पार्टिकल मूव हमारे केस में क्या है, particle is moving along Y axis, along Y axis, ऐसा हो रहा है नहीं हो रहा है, वाई एक्सेस की ओर क्या कर रहा है, मूव कर रहा है, इस डायरेक्शन, वाई एक्सेस की डायरेक्शन में क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। अब देखो इन जनरल कैसा होगा फिर, ये तो हमारे पर्टिकुलर केस में, इस पर्टिकुलर केस के लिए ये हुआ। और in general particle move along that axis, along लिखना अच्छा रहेगा, अलोंग तो एक स्ट्रेट लाइन की फील दे रहा है ना, वैसे यहाँ पर स्ट्रेट लाइन तो है नहीं, तो टुवर्ड्स लिखो, मूविंग टुवर्ड्स, टुवर्ड्स का मतलब यहाँ पर उस डायरेक्शन में, मतलब उधर की ओर क्या हो रहा है, मूवमेंट हो रहा है उसमें, ठीक है, वाई डायरेक्शन में, ऐसा समझो ना। यहाँ पर जो अलोंग लिख रहा था तो ऐसा फील आ रहा था कि वाई डायरेक्शन में स्ट्रेट लाइन में चल रहा है, ठीक, वो मत समझना, ठीक है, वो अलग है। तो क्या आएगा, in general particle moving towards that axis which is perpendicular to the both B and E, magnetic field and electric field. जो मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों के परपेंडिकुलर हो उस एक्सिस की ओर क्या करता है, इन जनरली जो हमारा पार्टिकल है वो मूव करता है। अब यहाँ देख सकते हो जो वाई एक्सिस है वो बी और ई दोनों क्या है, परपेंडिकुलर है। क्यों? क्योंकि B is along X axis and E is along Z axis, तो ऑटोमेटिकली जो वाई है वो क्या है, बी और ई के परपेंडिकुलर है, और जो पार्टिकल है वो हमारा उसी डायरेक्शन में क्या करेगा, मूव करेगा, ठीक है। नाउ अगला देखो जो फोर्थ हो जाएगा, that is equation of cycloid, equation of trajectory, equation of trajectory, equation of trajectory क्या होगी। अब ध्यान से देखो, हमारा मोशन किस प्लेन में है, motion is in our YZ plane. तो जो ट्रेजेक्टरी होगी वो किन दो कोऑर्डिनेट, किन दो वेरिएबल के टर्म में होगी, y और z के टर्म में होगी। ध्यान सुनना बात को, ठीक है। अब यहां पर जो ट्रेजेक्टरी है वो किस प्लेन में है, yz plane में है। और अगर ट्रेजेक्टरी yz plane में है तो जो अगर मैं इक्वेशन यहां पर लिखूंगा, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी लिखूंगा, वो भी किसके टर्म में होगी, y और z के टर्म में होगी। देखो कुछ इक्वेशन कुछ ऐसी होती है कि y minus something आएगा उसका स्क्वायर, फिर प्लस z minus something उसका square, this is equal to r square, ठीक है। अब यहां पर आपको थोड़ा सा रटना पड़ेगा कि यहां पर क्या आएगा और यहां पर क्या आएगा। देखो अगर हम बात करूं किसकी, z के, z के साथ क्या आएगा। देखो यहां पर एक्चुअल में अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होता, ई नॉट नहीं होता, अगर उसको वेलोसिटी देता भी तो कैसा मोशन होता है, ऐसा सर्कुलर मोशन होता, होता नहीं होता यहाँ पर। यानी this thing is radius of this, ये जो पार्ट है इसकी रेडियस है ना आर, है या नहीं है। अगर उसको पूरा मैं ऐड करूं, इस उठा के यहां रखो तो एक पूरा सर्कल बन जाएगा ये। तो ये पूरा क्या है, एक सर्कल का पार्ट है, तो ये चीज क्या है, इसकी रेडियस है, ये चीज क्या है, इसकी रेडियस है। तो यहां पर इस जेड के साथ यहां पर क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा, जेड के साथ आर। जेड के साथ ही आर क्यों आया, because जो आर है वो किस डायरेक्शन में है, जेड डायरेक्शन में है, तभी यहां पर जेड के साथ क्या आया, आर आया। अब यहां क्या आएगा, एक्चुअल में ये क्या लिखी हुई है, इक्वेशन ऑफ सर्कल ही लिखी है यहां पर, ठीक है। अब यहां पर क्या आएगा, फिर यहां पर क्या आएगा, देखो यहां पर ये आएगा कि इसका जो सेंटर है, ये सेंटर है ना, this is centre of cycloid, और ये क्या कर रहा है, इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, कर रहा है नहीं कर रहा है, this is centre of cycloid which is moving in this direction, which is moving in y direction. तो हमें ये निकालना है कि ये centre of cycloid y direction में कैसे मूव कर रहा है, ठीक है। And that is moving like this, this is r omega t. यहां पर क्या लिखते हैं हम, आर ओमेगा टी लिखते हैं। देखो इसको थोड़ा बहुत समझ सकते हो। देखो आर ओमेगा टी की जो डायमेंशन है वो एक्चुअल में किसकी डायमेंशन है, डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन है, ठीक है। समझ में आई बात, यानी वो इस ओरिजिन से कितनी डिस्टेंस पर है एट टाइम टी, ये आर ओमेगा टी उस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है। Because omega क्या है यहाँ पर, एंगुलर फ्रीक्वेंसी, are क्या है यहाँ पर रेडियस यानी डिस्टेंस, और टी क्या है यहाँ पर टाइम है। और आर ओमेगा टी का जो डायमेंशन होता है किसकी डायमेंशन होती है, डिस्प्लेसमेंट की डायमेंशन होती है। आप ऐसे भी समझ सकते हो कि जो are into omega ये क्या है एक्चुअल में वेलोसिटी है, समझ रहे हो बात को। जो आर इंटू ओमेगा होता है क्या होता है, लीनियर वेलोसिटी होता है ना, v is equal to r omega, पढ़ा आपने क्लास 11th में, v equal to r omega और इंटू टी। तो ये चीज क्या है मेरे पास, this is position of centre of cycloid at any time t. Clear बात। तो ऐसा लिख सकते हो, अगर ये समझ में नहीं आया जो मैंने बोला तो उसको क्या करो, सिंपल सा रट लो, ठीक है। तो यहां पर क्या आएगा, आर ओमेगा टी आएगा, और यहां क्या आएगा, आर आएगा। ओके, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, 3-4 केस लेंगे यहाँ पे, तब आपको ये क्वेश्चन क्या हो जाएगी, बेहतर तरीके से समझ में आएगी। फिलहाल के लिए क्या कर लो, इसको रट लो। तो this is equation in this particular case, ठीक है। वैसे रटना भी नहीं है, दिमाग में एक पिक्चर बननी चाहिए। तो यहाँ पे किसकी इक्वेशन आ रही है, ultimately this is equation of circle. किसकी इक्वेशन है ये, सर्कल की इक्वेशन है, है या नहीं है। ये आधे आधे सर्कल तो है यहाँ पर, ये यूं करके, ओके ना। अब देखो अगर ये सर्कल है तो इसका कुछ सेंटर होगा, जो मैंने बताया this is centre. तो अब लिखो यहां पर क्या, सेंटर ऑफ साइक्लॉइड, जो क्या है बहुत इंपॉर्टेंट है, वो पूछा जाता है भैया।
ये ऊपर के ये तीन पूछे जाते हैं, ये यानी ये दो पूछे जाते हैं, ठीक है, कि किस डायरेक्शन में मूव करेगा और किस प्लेन में मूव करेगा। और एक जो पूछा जाता है वो है हमारे पास क्या, that is centre of cycloid. तो जो फिफ्थ पॉइंट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा मेरा, centre of cycloid, centre of cycloid. अब देखो सेंटर ऑफ साइक्लोइड कैसे निकालेंगे, इसके लिए रखो, इसके लिए क्या हो जाएगा, that is centre of cycloid. Centre of cycloid क्या निकालो, उसके कोऑर्डिनेट बताने हैं मेरे को, उससे क्या बताने हैं, कोऑर्डिनेट, कि जो सेंटर ऑफ साइक्लोइड है उसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे। अब देखो ध्यान से देखो, this is our cycloid, ये क्या है मेरे पास, ट्रेजेक्टरी है। अब एक्स डायरेक्शन में क्या कोई मोशन हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो एक्स डायरेक्शन में क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। अब देखो वाई डायरेक्शन में कितना है, कि वाई डायरेक्शन कौन सा है, ये वाला है, तो वाई डायरेक्शन में क्या आएगा एक्चुअल में, पोजीशन ऑफ सेंट्रोइड आएगा, या position of centre of this centroid, and that will be equal to R omega T. तो यहां कितना आ जाएगा, ये आर ओमेगा टी आ जाएगा, कॉमा। अब जेड डायरेक्शन में कितना है, आर डिस्प्लेस है, तो जेड डायरेक्शन में क्या आ जाएगा, यहां पर आर आ जाएगा। क्लियर है बात? तो that is the centre of cycloid. ये किसके कोऑर्डिनेट है, सेंटर ऑफ साइक्लोइड के कोऑर्डिनेट है। नाउ अब जो और केस आएंगे, माना मैंने तो पलट दिया इसको, ई यहां लिख दिया, बी यहां लिख दिया, या फिर ई यहां लिख दिया, बी यहां लिख दिया। अब कैसे करोगे, ये तो इस पर्टिकुलर केस के लिए हुआ। देखो उससे थोड़ा सा ये समझो कि जो जीरो होगा हमेशा, जो जीरो होगा वो किस डायरेक्शन में होगा, जिस डायरेक्शन में हमने मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर रखा है उस डायरेक्शन का जो कोऑर्डिनेट होगा वो हमेशा कितना होगा, जीरो होगा। तो in direction where magnetic field is applied, where B is applied, B is applied, okay. और जो आर होगा वो हमेशा उस डायरेक्शन में होगा जहां हमने क्या कर रखा है, इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर रखा है। माना इलेक्ट्रिक फील्ड मैंने वाई डायरेक्शन में अप्लाई कर रखा है, तो वाई डायरेक्शन में जो कोऑर्डिनेट आएगा उस सेंटर ऑफ साइक्लोइड का वो क्या आएगा, आर आएगा। अगर वो जेड डायरेक्शन में है तो जेड डायरेक्शन में जो सेंटर ऑफ साइक्लोइड का कोऑर्डिनेट आएगा वो क्या आएगा, आर आएगा। यहां से भी देख सकते हो because are है, देखो जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है उस डायरेक्शन में क्या है, आर है। तो where E is applied, where E is applied, इसको गौर से सुनो, अभी बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे हम, थोड़ा सा धीरे रखो, ये बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है, ओके। और ये जो चीज है तो this is, तो बचा कौन सा वाला मेरे पास, जिस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, तो direction of movement, this is in the direction of movement, in the direction of, in the direction of movement. तो मूवमेंट के डायरेक्शन में जो कोऑर्डिनेट निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा मेरे पास, आर ओमेगा टी निकल के आएगा। और यहां पर एक चीज और ध्यान रखनी पड़ेगी उस समय, विद डायरेक्शन में भी देखना पड़ेगा कि किस डायरेक्शन में चल रहे हैं। अगर ये माइनस वाई के डायरेक्शन में चल रहा होता ना तो यहां पर क्या आ जाता, ऑटोमेटिकली नेगेटिव आ जाता। वो तो क्या है, कॉमन सेंस है हमारा, ठीक। किधर बात, इसको क्या कर लो, थोड़ी देर के लिए नोट कर लो, अभी इसको समझते हैं, मतलब एग्जाम्पल करते हैं। थोड़ी देर के लिए क्या लग रहा होगा, थोड़ा अजीब लग रहा होगा, वैसे नहीं लग रहा होगा यार, ठीक है, उतना टफ भी नहीं है, ठीक, मेरे को पहली बार में आ गया था, आपको तो आ ही जाएगा, ठीक है, उतना टफ भी नहीं है, लेकिन हाँ अभी हम क्वेश्चन करेंगे क्या आ जाएगा, समझ में आ जाएगा, ओके ना। अब अगली हेडिंग डालो क्या, velocity of centre of cycloid, कि जो सेंटर ऑफ साइक्लोइड है वो किस स्पीड से इस डायरेक्शन में मूव करेगा। देखो <clears throat> <coughs> सॉरी यार, अगली हेडिंग क्या हो जाएगी, velocity of centre of cycloid, यानी कौन सा हो जाएगा ये, छठा पॉइंट लिखो, velocity of centre of cycloid, centre of cycloid क्या होती है, देखो वेलोसिटी v equal to आता है मेरे पास कितना, मैग्नीट्यूड ऑफ E और डिवाइडेड बाय कितना आता है, मैग्नीट्यूड ऑफ B आता है, ठीक है। Magnitude of E divided by magnitude of B, which is very very important, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये फॉर्मूला डायरेक्ट पूछा गया है और इसका डेरिवेशन क्लास 12th में आप सब लोगों ने कर रखा है, ठीक है, कि जब हम किसी एक चार्ज पार्टिकल को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो उसकी वेलोसिटी कितनी होती है, इतनी होती है, ठीक है। या फिर कंबाइन इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं जो एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, तो उसकी वेलोसिटी कितनी निकल के आती है, इतनी निकल के आती है। कंडीशन क्या है यहाँ पर, E and B both are perpendicular, E perpendicular to क्या है, बी है, ठीक है। ये हमको ध्यान रखना है क्योंकि यही हमारा केस चल रहा है नाउ। अब देखो एक चीज और हो सकती है, अब ऐसे साइक्लोइड है तो उसकी कुछ फ्रीक्वेंसी भी होगी, तो पहले तो क्या निकालो, रेडियस निकालो उसकी, या फिर रेडियस कहाँ से निकलेगी, इसको ऐसे लिख सकते हैं हम कि अगर फ्रीक्वेंसी देखो इसकी, मैं क्या देखूं, फ्रीक्वेंसी, एंगुलर फ्रीक्वेंसी की बात हो रही है, अगर मैं क्या देखूं, एंगुलर फ्रीक्वेंसी देखूं, then this will be equal to omega, and omega equal to क्या होता है मेरे पास, या फिर v equal to क्या होता है, v equal to होता है मेरे पास कितना, r omega, पढ़ा है ना हमने, v equal to r omega, and this r omega equal to क्या होता है मेरे पास, e upon b होता है। तो यहां से मेरे पास जो ओमेगा इक्वल टू निकल के आएगा वो क्या निकल के आ जाएगा, या फिर r radius equal to क्या निकल के आ जाएगा, radius r equal to E by B omega, ये निकल के आ गया E by B omega. अब ओमेगा कहां से निकालेंगे हम, ओमेगा देखो पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था हमने, ओमेगा क्या किया था हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था कि जब देखो ओमेगा किसकी वजह से आ रहा है, ऐसा किसकी वजह से हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड की वजह से हो रहा है। और जब भी हम किसी चार्ज पार्टिकल को मैग्नेटिक फील्ड में एंटर कराते हैं तो उसका ओमेगा होता है वो कितना होता है, एंड जो ओमेगा हो जाएगा angular frequency omega equal to that is equal to क्या होगा मेरे पास, बी ई या फिर Q E, B Q upon M होता है ना, कितना होता है, बी क्यू अपॉन एम, ऐसा ही तो होता है कुछ। अगर समझ में नहीं आ रहा है, मतलब अगर याद नहीं आता तो ऐसे निकाल दो, इधर निकाल दो एक बार में, ये आता है मेरे पास M V square upon R is equal to V Q B, V से वी उड़ गया तो यहाँ से मेरे पास कितना आ गया ये M V is equal to this is R Q B निकल के आ गया। एंड अगर मैं टाइम पीरियड निकालूँ टी इक्वल टू कितना आ जाएगा, 2 पाई आर 2 पाई are upon कितना आ जाएगा, वी आ जाएगा। तो यहाँ से मेरे पास आर इक्वल टू कितना आ गया, 2 पाई अपॉन we into कितना आ गया, m v upon B Q निकल के आ गया, वी से वी चला गया। तो यहाँ से मेरे पास ओमेगा इक्वल टू कितना आ गया, 2 पाई बाई टी निकल के आ गया। तो ये बी क्यू बाई कितना आ गया, एम आ गया। तो this is equal to B Q by M, ठीक है। तो ओमेगा इक्वल टू कितना आ गया, बी क्यू बाई एम आ गया। ऐसे आप निकाल सकते हो, ये छोटा सा डेरिवेशन है जिसमें हमने कल आधा घंटा लगाया था, वो इतने में कर दिया मैंने, ओके। तो ये क्या होगा, omega equal to B Q by M, this is again important formula. इस ओमेगा को यहाँ पुट कर सकते हो आप अगर आर निकालना है तो। तो this is angular frequency and this is radius of this <clears throat> cycloid, ठीक है। जो साइक्लोइड है उसकी रेडियस, यानी जो ये बनने ना कर्व टाइप के, इनकी रेडियस कितनी होगी, इतनी होगी, ओके। क्लियर है इतनी बात। नाउ अब बढ़ते हैं आगे को, और आगे बढ़ते हैं इसका मतलब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन हो गया ना, ये क्या था, एक फंडामेंटल, ऐसा बोल सकते हैं, एक पर्टिकुलर केस था। अब नेक्स्ट केस लेते हैं, यानी जो डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड है और डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड है उसको थोड़ा चेंज करके देखते हैं। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, कुछ चीजें मिटानी पड़ेंगी, इसे मिटा दूं मैं। अब देखो बहुत आसान है, इतना टाइम लगा जिसमें ना, केस फर्स्ट लिखो यहाँ पर, केस फर्स्ट में कुछ ऐसा करो कि सिंपल सा इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन चेंज कर दो। This is my x axis, this is my y axis and this is my z axis. इस डायरेक्शन में क्या बोल दो, this is my magnetic field, यहाँ क्या लगा दो magnetic field, this is B naught E, B naught x Z cap, यहाँ कितना मैग्नेटिक फील्ड लगा रखा है, बी not Z cap, और यहाँ को कितना मैग्नेटिक फील्ड है, सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड है, ई not x cap, और यहाँ पर भी मैंने चार्ज पार्टिकल रखा है, कितना, प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है, कितना रखा हुआ है, प्लस क्यू चार्ज। हम सब जानते हैं अगर प्लस क्यू चार्ज यहाँ पर रखा हुआ है तो इधर की ओर वेलोसिटी आएगी, इसमें इधर की ओर फोर्स लगेगा इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में, क्योंकि रेस्ट में था, मैग्नेटिक फील्ड लगेगा नहीं, तो इलेक्ट्रिक <clears throat> force लगेगा कहाँ की ओर, एक्स डायरेक्शन में, और कितनी वेलोसिटी आएगी, we velocity आएगी। तो लगने वाला फोर्स जो एफ एम होगा वो किस डायरेक्शन में होगा, this F M equal to क्या होता है मेरे पास, Q into V cross B होता है, होता नहीं होता है, आंसर होता है। तो यहां से मेरे पास F M is equal to कितना आ गया ये, Q into we किस डायरेक्शन में है, एक्स डायरेक्शन में, तो कितना आ गया ये V x cap cross B किस डायरेक्शन में है, जेड कैप डायरेक्शन में है, तो V x cap cross B z cap. तो मेरे पास F M is equal to ये क्या आ गया मेरे पास, this is equal to Q into V B और इंटू कितना आ गया ये एक्स कैप इंटू कितना आ गया जेड कैप आ गया। तो x cap into z cap क्या होता है, अगेन वही पुरानी चीजें, this is x cap y cap z cap and this is anti clockwise, ऐसे आएगा। तो x cap into z cap क्या आ जाएगा, माइनस का वाई कैप, तो यहां पर कितना आ गया माइनस वाई कैप। तो जो एफ एम है मेरा वो किस डायरेक्शन में है, माइनस वाई कैप डायरेक्शन में है। कहां की ओर है, माइनस वाई कैप डायरेक्शन, यानी फोर्स की डायरेक्शन में लग रहा है, इस डायरेक्शन में लग रहा है। देखो चार्ज कैसे आ रहा था, आपकी ओर आ रहा था, फोर्स कहां की ओर लग रहा है, इधर की ओर, यानी कहां की ओर, ये मेरे मुंह की ओर यूं करके लग रहा है, ठीक है, क्लियर है बात, इसको ऐसे समझ सकते हो आप।
देखो ये मेरे पास क्या है, एक्स डायरेक्शन, ओके, ये एक्स डायरेक्शन है और पार्टिकल ऐसे आ रहा था, इधर को ऐसे आ रहा था, लेकिन इसमें मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फोर्स कहां की ओर लगा, मेरी ओर लगा, कहां की ओर, इधर की ओर लगा। तो कैसे मुड़ जाएगा ये, ऐसे मुड़ जाएगा, फिर अगेन ऐसे, यानी किस प्लेन बनेगा अभी trajectory, that is x y plane. तो ट्रेजेक्टरी कैसी बन जाएगी, ऐसी बन जाएगी। देखो ध्यान से, अगर इसको थोड़ा इधर को बढ़ाऊं मैं यूं करके, तो मैं trajectory will looks like this, okay, ऐसी कुछ दिखेगी ट्रेजेक्टरी मेरे को, ठीक है। ध्यान देना, एक कहानी है, this is not in Y Z plane, this is x y plane. तो थोड़ा सा मेरे को ऐसा बनाना पड़ेगा जानबूझ के, ये दिख रहा है आपको थोड़ा बहुत, ऐसे टिल्टेड बनाओ, यहाँ से ऐसे करो, फिर ऐसे यूं, ठीक है, this is my trajectory. तो इस तरीके से क्या होगी, ये क्या बनेगी, मेरी ट्रेजेक्टरी बनेगी। अब इक्वेशन लिखनी है ट्रेजेक्टरी की हमको। देखो अगर मैं सबसे पहले प्लेन की बात करूं, सबसे पहले किसकी बात करते हैं, प्लेन की बात करें, किस प्लेन में है ये, this is in x y plane है या नहीं है, किस प्लेन में है, एक्स वाई प्लेन में है। दूसरी चीज क्या आ जाएगी यहां पर, direction of movement, direction of movement, यानी किस डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है, that is in minus y cap direction है या नहीं है, this is minus y cap direction, okay. और अगर मैं बात करूं किसकी, इक्वेशन या फिर वेलोसिटी की बात करें, तो velocity v equal to velocity of centroid या फिर centre of centroid, that will be equal to E naught upon B naught, दोनों का मैग्नीट्यूड आता है, तो E naught upon B naught, and किस डायरेक्शन में, माइनस वाई कैप डायरेक्शन, तो कितना आ जाएगा यहाँ पर, माइनस वाई कैप आ जाएगा। और अगर मैं बात करूं किसकी, इक्वेशन ऑफ क्या था वो, कर्व या फिर ट्रेजेक्टरी, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी की बात करूं, then this will be equal to, देखो किसके टर्म में आएगी, एक्स और वाई के टर्म में आएगी, तो क्या लिखूंगा यहां पर, देखो मैं एक्स माइनस समथिंग का होल स्क्वायर, फिर प्लस वाई माइनस समथिंग का whole square, this is equal to r square, ऐसा कुछ आएगा। देखो यहां पर क्या आएगा, एक्स, एक्स डायरेक्शन में क्या है, आर है या नहीं है, रेडियस, ये क्या होगी, इसकी रेडियस होगी, तो कितना आ जाएगा ये, एक्स माइनस are आ जाएगा। अब यहां पर क्या आएगा, देखो इस डायरेक्शन में चल रहा है, माइनस वाई कैप डायरेक्शन में चल रहा है, तो यहां पर माइनस वाई कैप में क्या आ जाएगा, आर ओमेगा टी आएगा, कितना आएगा, आर ओमेगा टी आएगा। लेकिन आप ध्यान सुनना बात को, क्या आएगा यहां पर, माइनस आर ओमेगा टी आएगा, कितना आएगा, माइनस आर ओमेगा टी, न कि प्लस आर ओमेगा टी, क्योंकि माइनस वाई कैप डायरेक्शन में है ना। सुन हमारी बात, मैंने वहां पर ही बोला था आपसे कि यहां पर माइनस का ध्यान रखना पड़ेगा, माइनस प्लस का, कि साइन क्या होगा, किस डायरेक्शन में है, माइनस वाई कैप डायरेक्शन में है, तो ये क्या आ जाएगा, माइनस का आर ओमेगा टी आएगा, और माइनस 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 क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। And that is our equation of trajectory. ये क्या निकल के आएगी मेरे पास, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी निकल के आएगी। अब अगला क्या है मेरे पास, सेंट्रोइड। क्या रखना है, ये लिखा ना आपने, ये बहुत इंपॉर्टेंट था, ये लिखना था वहां पर, अगर ये नहीं लिखा ना तो गया। अब लिखो सेंटर, सेंटर कहां पर होगा, centre of centroid, that will be, देखो x y z coordinate system में लिखना पड़ेगा। यहां पर एक्स का कोऑर्डिनेट आता है पहला वाला। अब देखो एक्स डायरेक्शन में क्या है मेरे पास, इलेक्ट्रिक फील्ड है। एक्स डायरेक्शन में क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड है। और इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में क्या होता है हमारे पास, ऑलवेज are होता है। होता नहीं होता है? आंसर है हाँ जी होता है। फिर कॉमा, दूसरा क्या है, वाई डायरेक्शन में, और वाई डायरेक्शन में क्या है, वाई डायरेक्शन में मोशन हो रहा है। वाई डायरेक्शन में क्या हो रहा है, मूवमेंट हो रहा है। और मूवमेंट के डायरेक्शन में जो कोऑर्डिनेट निकल के आता है वो कितना निकल के आता है, आर ओमेगा टी। अब देखो ये किस डायरेक्शन में है, माइनस वाई कैप डायरेक्शन में है, तो यहां पर क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। अब बचा कौन सा वाला, जेड कैप। तो जेड कैप में क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है, और मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन में जो कोऑर्डिनेट होता है वो कितना होता है, जीरो होता है। समझ में आई बात? तो this is our answer, ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, और कुछ बचा यहाँ पर निकालने के लिए, इस तो निकाल सकते हो आप, ये आपके लिए बाएं हाथ का खेल है, ये आप निकाल सकते हो। ओके, ये चीज इंपॉर्टेंट थी यहाँ पर, ये, ये, ये और ये, ठीक है, ये चार पांच चीज जिन्हें लिखाई, चार पांच चीजें, ये पांच चीजों में से एक क्वेश्चन तो बनता ही बनता है। अब क्या करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, फिर उसको एनालाइज करते हैं कि मतलब उसमें हम किस तरीके से डायरेक्शन और equation of trajectory and the plane क्या करेंगे, बात करेंगे। देखो केस सेकंड लिखो इसमें, केस सेकंड। अब देखो इसको ऐसे रहने दो, जो मेरे पास एक्स वाई जेड में जो मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड लगा रखा है उसमें कोई चेंज मत करो, उसको वैसे रहने दो जैसा था। This is my x axis, this one is my y axis and this one is my z axis. इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लगा रखा, सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड लगा रखा कितना, ई not x cap. इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लगा रखा कितना, B naught z cap. Okay, अब यहां पर मैंने इस टाइम पे क्या रख दिया, माइनस क्यू चार्ज रख दिया। कितना चार्ज रखा, माइनस क्यू। अभी प्लस क्यू नहीं है, चार्ज क्या है यहां पर, माइनस क्यू है। ध्यान सुनना बात को, चार्ज कितना है मेरे पास, माइनस क्यू चार्ज है। अगर यहां पर माइनस क्यू चार्ज है तो ऑब्वियसली बात है ये क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की अपोजिट डायरेक्शन में क्या लगेगा, फोर्स लगेगा इस पर। यानी अभी वेलोसिटी डायरेक्शन कौन सी होगी, ये हो जाएगी। यानी वेलोसिटी किस डायरेक्शन में है मेरे पास, माइनस एक्स कैप डायरेक्शन में है। किस डायरेक्शन में है, माइनस एक्स कैप डायरेक्शन में। तो यहां पर अगर मैं क्या निकालूं, इसमें लगने वाला मैग्नेटिक फोर्स निकालूं, then this will be equal to Q into V cross B आएगा। तो ये कितना, माइनस क्यू इंटू we की जो कितना है, देखो we into minus का एक्स कैप और फिर प्लस कितना, सॉरी इंटू कितना आ जाएगा, इंटू आ जाएगा मेरे पास बी इंटू जेड कैप। तो यहां से मेरे पास देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ये क्यू वी बी और इंटू कितना आ गया ये एक्स कैप, एक्स कैप, फिर मेरे पास कितना आया, इंटू आया, और फिर हो गया मेरे पास कितना यहाँ पर z cap. And x cap cross z cap equal to क्या होता है मेरे पास, माइनस वाई कैप, होता नहीं होता है। This is x y z, x cap cross z cap is equal to minus का वाई कैप। तो क्यू वी बी और किस डायरेक्शन में, माइनस का वाई कैप डायरेक्शन में। क्लियर है इतनी बात? तो this is F M. किस डायरेक्शन में लग रहा है, माइनस वाई कैप डायरेक्शन, यानी फोर्स कहां की ओर है, इधर की ओर है। अगर फोर्स इधर की ओर है तो ऑब्वियसली बात है जो मेरा वो बनेगा, ट्रेजेक्टरी बनेगी, वो कैसे बनेगी, अगर ये बोलो माइनस वाई कैप तो ऐसे बन जाएगी, नहीं बन जाएगी, यहां से ऐसे आएगा, फिर ऐसे, फिर ऐसे, ओके। और प्लेन ऑफ ट्रेजेक्टरी क्या होगा यहाँ पर बताओ आप, plane of trajectory that is x y plane, ये ऐसे बन रहा है, इस प्लेन में बन रहा है, देखो किस प्लेन में, अगर ये बोलूं this is y axis, this is minus x axis, this is z axis, तो ये ऐसे बन रहा है, कैसे, ऐसे इस प्लेन में यूं, ये ऐसे बन रहा है, ठीक है, this is minus x axis, ऐसे बन रहा है। अब यहां पर दिख नहीं सकता ना, वैसे थोड़ा बहुत दिखाने की कोशिश कर रखी है, तो कैसे है, एक्स वाई प्लेन में है, तो प्लेन ऑफ ट्रेजेक्टरी क्या हो जाएगी मेरी, एक्स वाई प्लेन हो जाएगा। तो प्लेन ऑफ ट्रेजेक्टरी क्या हो जाएगा, जो प्लेन ऑफ ट्रेजेक्टरी होगी that is x y plane. और मूवमेंट किस डायरेक्शन में होगा बताओ, मूवमेंट किस डायरेक्शन में होगा, that is in minus y cap direction, minus y cap direction, ठीक है। और कभी कभी बच्चे क्या बोलते हैं, माइनस एक्स कैप बोलते हैं, क्योंकि इनिशियली वो डायरेक्शन में जा रहा है, लेकिन finally after effect of magnetic field it is in minus y cap direction, ठीक है, ये ध्यान देना है। और अगर हम बात करो किसकी, वेलोसिटी की, तो velocity will be equal to कितना हो जाएगा मेरे पास, ई अपॉन बी, यहाँ पे E naught upon B naught, और डायरेक्शन क्या हो जाएगा उसकी, again minus y cap, direction will be minus y cap. फिर अगर मैं बात करूँ इसकी इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी की बात करूँ, तो equation of trajectory will be, देखो किस डायरेक्शन में है, सॉरी किस प्लेन में है, एक्स वाई प्लेन में है, तो कितना आ जाएगा, एक्स माइनस समथिंग का स्क्वायर, फिर प्लस वाई माइनस समथिंग का whole square, this is equal to r square. देखो एक्स के साथ क्या आएगा यहाँ पर, देखो एक्स क्या है मेरे पास, जिस डायरेक्शन में आर है, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, आर आ जाएगा, और कैसा आर आएगा, माइनस का r, because this is r, इस केस में ये आर क्या है, ये है, और किस डायरेक्शन में है, माइनस एक्स डायरेक्शन में, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा, प्लस का आर। अब देखो ये क्या आ जाएगा, देखो this is plus का आर ओमेगा टी, कितना आएगा ये, प्लस का r omega t, and this is our equation of this trajectory और equation of cycloid in this particular case. और अगर हम बात करूं किसी सेंटर की बात करूं, तो सेंटर क्या हो जाएगा इसका, तो centre will be again x y z के कोऑर्डिनेट सिस्टम में लिखेंगे, यहाँ पर एक्स का कोऑर्डिनेट आएगा, यहाँ पर वाई का, इसका जेड का। देखो एक्स डायरेक्शन में क्या है मेरे पास, इलेक्ट्रिक फील्ड है, और इलेक्ट्रिक फील्ड में की डायरेक्शन में जो कोऑर्डिनेट होता है वो क्या होता है, आर होता है, और इस केस में कहाँ की ओर है, माइनस are की ओर है, तो कितना आ जाएगा यहाँ पर, माइनस are आ जाएगा। दूसरा क्या है मेरे पास, वाई, वाई डायरेक्शन में क्या मूवमेंट हो रहा है, और मूवमेंट के डायरेक्शन में जो कोऑर्डिनेट होता है वो क्या होता है, आर ओमेगा टी होता है, और वो कहाँ की ओर मूवमेंट हो रहा है, माइनस वाई कैप, तो कितना आ जाएगा ये, माइनस का आर ओमेगा टी आ जाएगा। और जेड डायरेक्शन में क्या है, बी है, तो यहाँ कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। This is the centre, okay, समझ में आई बात, ओके। और this is equation of trajectory, clear. अब देखो एक और देखें, चलो इसे मिटाएं, केस थर्ड देखो, Third case, case third में क्या है, सिचुएशन ऐसी ले लो कुछ कि this is my x axis, this is my y axis and this is our z axis. यहाँ क्या ले लो बी not x cap और यहाँ के ले लो E naught y cap, E naught z cap sorry, और यहाँ पे क्या रख दो माइनस क्यू चार्ज रख दो। कितना चार्ज रख दो, माइनस क्यू चार्ज। ओके, अब देखो कहाँ की ओर मूव करेगा बताओ। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर की ओर है तो इनिशियल वेलोसिटी कहाँ की ओर होगी, इधर की ओर। This is velocity होगी नहीं होगी, यानी minus z cap direction because this is negative charge. तो अगर मैं यहाँ पर किसकी बात करूँ, एफ एम की बात करूँ, then this will be equal to minus का Q into V into minus का जेड कैप और क्रॉस कितना आ जाएगा ये बी इंटू एक्स कैप, ऐसा आएगा कुछ। तो this will be equal to this F M is equal to ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, this is Q V B और अंदर कितना हो गया आ गया ये जेड क्रॉस एक्स आ गया, कितना आ गया z cross x, and z cross x कितना होता है हमारे पास, that is equal to y cap, होता नहीं होता है, sorry z cross x equal to y cap. हाँ कितना आएगा ये क्यू वी बी इंटू कितना आ जाएगा वाई कैप आ जाएगा। यानी किस डायरेक्शन में लग रहा है हमारा फोर्स, वाई कैप डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है। तो ऑब्वियसली बात है अभी जो मेरे पास ट्रेजेक्टरी होगी कैसे बन जाएगी, ऐसी बन जाएगी, यानी फोर्स कहाँ की इधर की ओर, तो ट्रेजेक्टरी है वो कैसी बन जाएगी, ऐसी बनेगी, ठीक है, कुछ इस तरीके से। नाउ अब प्लेन बताओ, प्लेन क्या हो जाएगा, सबसे पहले बात करते हैं किसकी, प्लेन की बात करते हैं। तो प्लेन क्या हो जाएगा, इसके परपेंडिकुलर यानी वाई जेड प्लेन, दिख भी रहा है आपको कौन सा होगा, वाई जेड प्लेन। अगर मूवमेंट की बात करूं तो मूवमेंट किस डायरेक्शन में हो रहा है, movement will be in y cap direction, हो रहा है नहीं हो रहा है, वाई कैप में हो रहा है। और अगर हम बात करूं किसकी, वेलोसिटी की बात करूं, वेलोसिटी ऑफ सेंट्रोइड की बात करूं, that will be equal to E naught upon B naught और इंटू कितना आ जाएगा, वाई कैप आ जाएगा, किस डायरेक्शन में, वाई कैप डायरेक्शन में। और अगर मैं बात करूं किसकी, इक्वेशन की, equation of our trajectory that will be किस डायरेक्शन में, सॉरी किस प्लेन में है, वाई जेड प्लेन में, तो कितना आ जाएगा ये वाई माइनस समथिंग का होल स्क्वायर फिर प्लस जेड माइनस समथिंग का whole square that is equal to r square. Y के साथ क्या आएगा, वाई के साथ क्या आएगा यहाँ पर देखो, वाई के साथ इस डायरेक्शन में है ना, तो इस डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है, तो मूवमेंट के डायरेक्शन में जो कोऑर्डिनेट होता है क्या होता है, आर ओमेगा टी, कितना आ जाएगा, आर ओमेगा टी आ जाएगा यहाँ पर। और कैसे आएगा, प्लस का आएगा, हाँ जी प्लस का आएगा। अब यहाँ पर देखो जेड के डायरेक्शन में क्या आर है, this is are, ये आर होता है ना, जेड के डायरेक्शन में क्या आर है, तो यहाँ कितना आ जाएगा, आर आएगा, लेकिन कैसा आएगा, माइनस are आएगा, क्योंकि किस डायरेक्शन में, माइनस जेड कैप में है, तो कितना आ जाएगा यहाँ पर प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, क्लियर बात। तो that is our equation of trajectory. अब बात करते हैं किसकी, सेंटर की बात कर देते हैं, किसकी बात करते हैं, सेंटर की बात करते हो। अगर सेंटर की बात करें तो X Y Z coordinate system में सेंटर लिखेंगे। अब एक्स डायरेक्शन में क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है, तो यहाँ कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। वाई डायरेक्शन में क्या है हमारा, मूवमेंट हो रहा है, तो वहां क्या हो जाएगा, आर ओमेगा टी हो जाएगा। जेड डायरेक्शन में क्या है मेरा, इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो वहां क्या हो जाएगा, आर होगा, लेकिन किस डायरेक्शन में है, यहाँ पर माइनस are है, तो कितना आ जाएगा, माइनस are आ जाएगा। तो this is the centre of centroid. ये क्या निकला मेरा, centre of cycloid, centroid सेंटर ऑफ साइक्लॉइड, ठीक है, क्लियर होगी बात। ओके, एक आध क्वेश्चन आप होमवर्क में करोगे वो लिख लो फटाफट, ठीक है, ये समझ में आया ना? I hope यार अब तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, अब भी दिक्कत है तो आप मुझे मैसेज करो फिर उसके बाद तो, ठीक। तो सिचुएशन कुछ ऐसी थी मेरे पास, अभी थोड़ा चेंज कर दो, this is x axis, this one is y axis and this one is z axis, ठीक है। तो पहला केस ऐसा लो कि b equal to क्या है मेरे पास, b not Y cap है, b not Y cap, और जो इलेक्ट्रिक फील्ड E है वो कितना है मेरे पास, E not Z cap है, ठीक है। और जो मेरे पास चार्ज Q है, प्लस Q charge है, ठीक है। पहले केस में इसमें जो A है उसमें कितना चार्ज रखा है, प्लस Q charge रखा है। इसमें जो B part है उसमें कितना चार्ज रखा है, माइनस Q charge रखा है, ठीक है। पहले में क्या करोगे कि ये कोऑर्डिनेट सिस्टम ऐसा है और ये आपको गिवन है कि मैग्नेटिक फील्ड एक्स डायरेक्शन में, इलेक्ट्रिक फील्ड वाई डायरेक्शन में, और पहले केस में क्या रखना है आपको, यहाँ पर प्लस क्यू चार्ज रखना है, दूसरे केस में क्या रखना है यहाँ पर आपको माइनस क्यू चार्ज रखना है, ठीक है। और दोनों के लिए क्या करना है, आंसर फाइंड करना है। ये क्या है आपका होमवर्क है, that is your homework, ठीक है। ये दो क्वेश्चन है, इनको कर लेना, ओके। Now तो ये क्या हो गया हमारा trajectory of particle in electric field और इन मैग्नेटिक फील्ड क्या हो गया है, कंप्लीट हो चुका है। अब जो हमारा नेक्स्ट टास्क है that is about current, जो क्या होने वाला है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। और अगर वो समझ में नहीं आया तो समझ लो फिर आगे के मतलब बहुत सारी चीज़ें आपकी इसमें छूट जाएंगी, इसमें मैग्नेटोस्टेट में, ठीक है। जो मैग्नेटोस्टेट है वो एक्चुअल में होती क्या है, स्टडी ऑफ स्टडी करंट, ठीक है। स्टडी करंट को पढ़ना ही क्या होता है, मैग्नेटोस्टेट होता है। और जो कल का लेक्चर होने वाला है उसमें क्या डिस्कस करने वाले हैं, करंट को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो वो क्या होने वाला है, इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है। और आज का लेक्चर भी क्या था, बहुत इंपॉर्टेंट था। और इसको शेयर करो अगर आपके कोई दोस्त जैम की तैयारी कर रहे हैं, GATE की तैयारी कर रहे हैं, या फिर CSIR net की भी तैयारी कर रहे हैं। थ्योरी तो पढ़ाता हूँ ना मैं, क्वेश्चन नहीं कराता, अलग बात है, मतलब क्वेश्चन उतने नहीं होते मेरे पास, ठीक है। अगर आपके पास एक और चीज़ है, आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने कोटा से कुछ ना कुछ किया होगा, या फिर जिन्होंने कहीं ना कहीं कोचिंग ली होगी, तो उनके पास क्या होंगे, उस कोचिंग के नोट्स होंगे, या फिर उस कोचिंग से उनको दिए हुए क्वेश्चन होंगे। अगर आप मुझे ये चीज़ प्रोवाइड करा सकते हो तो ये इससे अच्छी बात कुछ हो ही नहीं सकती, क्योंकि मेरे पास क्या रहता है, किताब है, सिर्फ एक ग्रिफिथ है, ग्रिफिथ में जितने क्वेश्चन होते हैं और जो मेरे को आते हैं उन्हीं को मैं क्या क्या करा पाता हूँ, यहाँ पर सॉल्व करा पाता हूँ, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास और क्वेश्चन है और उसको मेरे को सेंड करोगे तो उससे मेरे पास क्या आएगी, वैरायटी ऑफ क्वेश्चन आएंगी। अगर मैं वैरायटी ऑफ क्वेश्चन करूंगा तो यहाँ पर जब मैं कंटेंट आपको दूंगा उसमें भी क्या आएगा, कुछ ना कुछ मॉडिफिकेशन आएगा, यानी कंटेंट क्या बनेगा हमारा यहाँ पर बेहतर बनेगा। इतनी बात क्लियर है आपको, ठीक है। अगर कोई भी ऐसा आपके आसपास या फिर आप खुद या फिर आपके कोई भाई बहन जिन्होंने कोटा से या फिर किसी एक अच्छे इंस्टीट्यूट से कभी ना कभी कोचिंग ले रखी है, तो उस कोचिंग के जो नोट्स हैं कृपया करके मुझे सेंड करने की कृपा करें, ठीक है, ओके।
तो बस इतना ही कहना है, और लाइक शेयर सब्सक्राइब तो आप कर ही देते हो, ठीक किया करो। ओके, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, बाय बाय।